Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आप सभी को आज हमारी तरफ से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। जी हाँ दोस्तों, हमारी टीम स्मार्ट नौकरी के चैनल से आप सभी को जो है ढेरों सारी शुभकामनाएं। तो दोस्तों आज का हम वीडियो बनाए हैं आपके लिए इसलिए क्योंकि काफ़ी लोगों ने ये बात पूछा कि सर जैसे सभी यूपीएससी का परसेंटेज निकाल के देते हैं कि इतना परसेंटेज चांसेस होता है पास होने का, सीजीएल का निकाल के देते हैं, तो सर एमटीएस का कितना आएगा ये क्या आप हमें बता सकते हैं। तो दोस्तों हमने उसी पर्पज़ के लिए वीडियो बनाया है कि आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर कि कितना परसेंट चांस होता है आपका जो है इसमें नौकरी पाने का, जी यानी कि आपका पास होने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको latest update हमेशा सबसे आगे मिलता है। और जब भी हम कोई नया सरकारी फॉर्म आता है तो उसके नोटिफिकेशन से लेके हम उसके फाइनल रिजल्ट तक हम पूरी जानकारी जो है आपको स्मार्ट नौकरी चैनल पर प्रोवाइड करते हैं। और दोस्तों हम आपके लिए एक और सुविधा दे रहे हैं, वो है आपको स्टडी मटेरियल। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लोगों की दिक्कत होती है कि सर हमें स्टडी मटेरियल नहीं मिल पाता, तो वो भी यहाँ पर आपको मिलेगा दोस्तों, वो भी बिल्कुल फ्री। बस आपको करना होगा, आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और हमें एक मेल करना होगा या फिर एक मैसेज कर सकते हैं आप, और अपने स्टडी से रिलेटेड जो भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए वो आप हमसे ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को देर ना करते हुए। सबसे पहले मैं बताऊंगा कि देखिए कितना परसेंट होता है एमटीएस में पास होने का चांसेस। 38 लाख लोगों के फॉर्म में आपका परसेंटेज कितना है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है 38 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था, ये तो आप सभी को पता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि कितना परसेंटेज चांस रहता है आपका। तो सबसे पहली बात तो पोस्ट हम अगर हम देखें तो पोस्ट जो है 10,600 के आसपास है, लेकिन हम यहाँ पे एक अनुमानित लेंगे ताकि आपको जो है कैलकुलेशन ईजी पड़े। तो हम 10,000 जो है पोस्ट टोटल लेते हैं। तो 10,000 पोस्ट आपका टोटल है। अब उसके बाद आपका जो टोटल फॉर्म भरा गया था वो कितना भरा गया था, 38 लाख। तो अब 38 लाख में से आपको कितना परसेंटेज है जो है पहली तो ये निकालेंगे हम। तो सबसे पहली चीज़ क्या करना होगा, आपको जो है 10,000 ऊपर लिखना होगा, ये तो आपको पता ही है परसेंटेज, फिर भी मैं आपको बता दूं, और 38 लाख आपको नीचे लिखना होगा इंटू हंड्रेड। तो जब आप ये गणित कर लेंगे तो दोस्तों आपके पास जो परसेंटेज आता है यहाँ पर वो आता है आपका 0.26%। जी हाँ दोस्तों, 0.26% आपका आता है यहाँ पे टोटल फॉर्म में आपका जो 10,000 पोस्ट दिया गया है एसएससी का। यानी कि मैं आपको अभी यहाँ पे आपका रोल नहीं है, अभी मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि आपका जो टोटल फॉर्म भरा गया था और जितनी पोस्ट थी, यानी कि एक परसेंट जी एक परसेंट भी यहाँ पे नहीं है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे 0.26% का जो है रेशियो बनता है टोटल नंबर ऑफ फॉर्म्स और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी के बीच में। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपके लिए अच्छी ये है कि जो इतने बच्चे फॉर्म भरते हैं वो सभी बच्चे जो है एग्जाम में नहीं बैठते हैं, यानी कि अब परसेंटेज थोड़ा और ग्रोथ होगा आपका, तो ये आपके लिए बेनिफिट होगा। तो चलिए अब जानते हैं हम, आपको पता है कि फिफ्टी नाइन, फोर्टी नाइन परसेंट कुछ जो था अब प्रेजेंट ही था यहाँ पे, यानी कि बाकी के लोग एब्सेंट थे। यानी कि अगर ओवरऑल हम देखें तो सीधा 50% कर लेते हैं तो 19 लाख लोगों ने ही सिर्फ जो है एग्जाम के लिए बैठे थे और बाकी के लोगों ने फॉर्म भर के सिर्फ छोड़ दिया था। अब हम निकालेंगे परसेंटेज हमारे 19 लाख में से, तो यही 10,000 सीधा रहेगा आपका दोस्तों, और इसके नीचे आ जाएगा आपका 19 लाख।
तो दोस्तों अब ये कैलकुलेशन करने के बाद आपके पास जो आंसर आएगा वो आपका हो जाएगा, तो आ जाएगा आपका दोस्तों टोटल जो है, अगर हम कैलकुलेशन करते हैं तो आपका परसेंटेज बन जाता है 5.2। जी हाँ दोस्तों, यानी कि 5.2% जो होता है आपका यहाँ पे चांसेस है, क्योंकि अभी जो ये 19 लाख स्टूडेंट्स हैं वो सभी लोगों ने जो है फॉर्म भरा है, उन सभी ने जो है एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन किया है और वो सभी लोग जो है 10,000 पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं। तो यहाँ पे जब 10,000 पोस्ट में आप 19 लाख स्टूडेंट्स का जो है परसेंटेज ऑफ रेशियो निकालते हैं, जब ये रेशियो निकलता है तो आपको यहाँ पे आता है 0.52%। यानी कि दोस्तों आप भी समझ सकते हैं कि भारत में कोई भी ऐसी वैकेंसी नहीं है जिसका परसेंटेज 1%, 2% या 3% पे हो। यानी सीधी सी बात है दोस्तों, कंपटीशन का लेवल इस प्रकार बढ़ चुका है कि आपको एक प्रतिशत में भी जो है इसका आंसर नहीं मिल पा रहा है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं परसेंटेज 0.52% है और सीजीएल में अगर आप देखें तो 0.3%, 0.5% वहाँ पर भी होता है, 0.1% यूपीएससी में होता है। यानी कि आपका जो कंपटीशन लेवल है वो ऑलमोस्ट, चाहे वो ग्रेजुएशन लेवल पे हो, चाहे 10+2 के लेवल पे हो, चाहे सीएचएसएल हो आपका, चाहे 10 के लेवल पे एमटीएस हो, हर जगह कंपटीशन का जो लेवल है वही है। कुछ लोग ऐसे सोचते हैं।